चौंक गए ना थंबनेल देखकर? आप लोग यही सोच रहे होंगे ना कि हेली शाह और Neil Bhatt Girlfriend और बॉयफ्रेंड, ऐसा कैसे हुआ, दोनों आखिर कब मिले? वैसे जोड़ी दोनों की बहुत अच्छी लग रही है। कब मिले, कब गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बने, ये सारे सवाल इस वीडियो में आप इसको जवाब जानेंगे। सो वीडियो को पहले लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसा कि Neil Bhatt को तो आप लोग जानते ही होंगे और हेली शाह को कौन नहीं जानता। उन्होंने एक से बढ़कर एक सीरियल किए हैं, वो भी लीड प्ले करके। बात करते हैं Neil Bhatt की, तो उनका अभी भी शो आ रहा है स्टार पर Ghum Hai Kisi ke Pyar Mein, जहां से उनको काफ़ी नाम फेम मिल रहा है और इससे पहले भी वो कई टीवी शोज में नजर आ चुके हैं। लेकिन अब इस वीडियो में बात कर रहे हैं मेनली हेली शाह और Neil Bhatt के बारे में। इन दोनों के बारे में ये आखिर कब से एक दूसरे को जानते हैं, तो आपको बता दें गुलाल सीरियल तो आप लोगों ने देखा ही होगा, जो कि हेली शाह का फर्स्ट शो था, जहां पर Neil Bhatt ने फर्स्ट शो में लीड रोल प्ले किया था। वो केसर के रोल में नजर आए थे, तो वहीं उनकी पत्नी बनी थी गुलाल। बात करें हेली शाह के रोल के बारे में, तो उनका कैरेक्टर था केसरी की प्रेमिका का। जी हाँ, वो Neil Bhatt की प्रेमिका का रोल प्ले कर रही थी गुलाल शो में, आप लोग जैसा कि जानते ही होंगे। इस शो में हेली शाह का नाम टल्ली था। जी हाँ, वो गांव की एक सीधी सादी लड़की के रोल में नजर आई थी। अब आपको बता दें इस शो की स्टार्टिंग कब हुई थी, तो ये 15 नवंबर 2010 में स्टार्ट हुआ था। जी हाँ, 15 नवंबर को ये स्टार्ट हुआ था और 10 अगस्त तक ये शो चला था। 10 अगस्त 2011 को ये शो का ऑफ एयर हो गया था। ये शो लगभग 8 से 9 महीने तक चला था और लेकिन उस वक्त इसको नाम फेम बहुत मिला। लोग इस शो के काफ़ी फैंस थे और गुलाल और केसरी की जोड़ी के काफ़ी फैंस थे, तो वहीं टल्ली के किरदार को भी लोग काफ़ी पसंद करते थे। तो वहीं से हेली शाह को अच्छे से नाम पहचान मिली, फेम मिला और दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त बने। जी हाँ, मैं Neil Bhatt और हेली शाह की बात कर रही हूँ, दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त बन गए थे। जी हाँ, दोनों रियल लाइफ में गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड नहीं है, लेकिन हाँ सीरियल में उन्होंने यही किरदार प्ले किया था। वैसे आज दोनों अपनी लाइफ में काफ़ी सक्सेसफुल एक्टर्स हैं और हम तो यही प्रे करेंगे कि वो हमेशा ऐसे ही खुश रहें। वैसे क्या कहते हैं आप इन दोनों की जोड़ी को लेकर, कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना ना भूलना। Thank you for watching.